सुकरात कहते हैं कि आप चाहें जितनी किताबें पीआरएच लें, कितने भी अच्छे प्रवचन सुन लें, उनका कोई फायदा नहीं होगा जब तक कि आप उनको अपने जीवन में नहीं अपनाते। इस विचार के माध्यम से हम जानेंगे बुद्धिमान लोगों की आदतें। हमने बचपन से सुना है कि बुद्धि बाजार में नहीं बिकती और आज के कलयुग में बुद्धिमान इंसान बनना बहुत जरूरी है और एक बुद्धिमान व्यक्ति वह है जो सही निर्णय लेता है, अच्छे काम करता है और सही वक्त पर सही बातें कहता है। बुद्धि कॉलेज या स्कूल में नहीं मिलती, वहां तो शिक्षा प्राप्त की जाती है, पर उस शिक्षा को समझना और दिमाग में लाना ही बुद्धि कहलाती है। ऐसा व्यक्ति जो अपने जीवन की मुश्किल से मुश्किल परिस्थिति का समझदारी से उपाय निकाल लेता है, उसे ही बुद्धिमान माना जाता है। एक बार एक गुरुजी के पांच शिष्य आपस में एक दूसरे से बहस कर रहे थे कि एक बुद्धिमान इंसान कौन होता है, उसकी क्या पहचान है और उसके कौन से गुण उसे बुद्धिमान बनाते हैं। बहस करने के बहुत देर बाद जब वह एक दूसरे की बातों से सहमत नहीं हुए तो वह अपने गुरुजी के पास जाने का निर्णय लेते हैं। जब वह अपने गुरुजी के पास पहुंच जाते हैं तो उनसे अपनी बहस करने की वजह बताते हैं। उनकी बातों को सुनकर गुरुजी मुस्कुराकर बोलते हैं, एक बुद्धिमान इंसान अपनी कुछ आदतों की वजह से बुद्धिमान इंसान कहा जाता है और बुद्धिमान व्यक्ति में यह दस गुण पाए जाते हैं। पहला गुण, बुद्धिमान व्यक्ति किसी को अपने मन की बात नहीं बताता और बुद्धिमान व्यक्ति यह भी जानता है कि जो आज हमारे साथ है वही हमारा दुश्मन भी हो सकता है। इसलिए बुद्धिमान व्यक्ति अपनी अंदर की बातें, अपनी कमजोरी किसी को भी नहीं बताते हैं। लेकिन कुछ ज्यादातर लोग अपने घर की बातें, अपनी कमजोरी और कुछ ऐसी बातें जो छुपानी चाहिए थी उसे भी अपने पड़ोसी या दोस्तों या रिश्तेदारों को बता देते हैं और फिर समय आने पर धोखे का शिकार बन जाते हैं। फिर यह लोग दूसरे लोगों को दोषी मानते हैं। इसलिए एक बुद्धिमान व्यक्ति अपने बात किसी को नहीं बताता। दूसरा गुण, बुद्धिमान व्यक्ति में यह होता है कि बुद्धिमान व्यक्ति सबसे बातचीत करते हैं। वह ऐसा इसलिए करते हैं ताकि हर किसी इंसान का तजुर्बा उन्हें सीखने को मिले। वह यह समझते हैं कि किसी भी जगह का कामयाब इंसान उन्हें कुछ ऐसी बातें कुछ ही देर में बता सकता है जिसे कई सालों में सीखा जाएगा। साथ ही बुद्धिमान व्यक्ति किसी दूसरे की कामयाबी से या नाकामयाबी से भी सीखने की कोशिश करते हैं और सही मायने में यही चीज सीखने लायक है। अगर इंसान यह पता कर ले कि कौन सी चीज काम नहीं करती तो फिर उसका सारा ध्यान उन चीजों पर जाएगा जो काम करती हैं, जिससे इंसान जल्दी सफल होता है। तीसरा गुण, कार्य पूरा होने पर ही बुद्धिमान लोग अपनी सफलता दूसरों को बताते हैं। दूसरी तरफ कुछ लोग कार्य पूरा करने से पहले ही सबको बताते रहते हैं।
एक बुद्धिमान व्यक्ति यह जानता है कि अपने लक्ष्य को या अपने कार्य को बार बार बताने से उसका उस लक्ष्य से मन हटने लगता है। साथ ही यह भी जानना जरूरी है कि ऐसे किसी व्यक्ति को अपने लक्ष्य के बारे में बताने का क्या मतलब, जो हमारे लक्ष्य के बारे में न कुछ जानता हो, और अगर हमने किसी ऐसे व्यक्ति को अपने कार्य के बारे में बताया जो हमारा भला न चाहत हो, तो वह इंसान यह पूरी कोशिश करेगा कि हम अपने कार्य या लक्ष्य में सफल न हो। इसलिए बुद्धिमान व्यक्ति अपने कार्य की सूचना किसी को नहीं देता और चुप रहकर अपना कार्य पूरा करके सबको चौंकाता है। चौथा गुण, बुद्धिमान लोग किसी भी प्रकार की अफवाहों पर भरोसा नहीं करते और ना ही किसी की कही गई बात पर आंख बंद करके भरोसा करते हैं। वह खुद अपनी बुद्धि के स्तर से घटनाओं का सोच विचार करते हैं। एक बुद्धिमान व्यक्ति सामने वाले की मीठी बातों में नहीं आता, क्योंकि बुद्धिमान व्यक्ति अपनी आंखों देखी कानों सुनी बातों पर ही भरोसा करता है। वह लोग किसी की बातों में ना जाकर उनके कर्मों पर ध्यान देते हैं, इसलिए वह सबसे कम धोखे का शिकार होते हैं। पांचवा गुण, बुद्धिमान लोग अपना फालतू समय भी कीमती बनाते हैं, इसलिए वह जल्दी सफलता प्राप्त करते हैं। बुद्धिमान लोग यह भी जानते हैं कि समय एक बहुत उचित चीज है जिसे किसी भी प्रकार से आगे या पीछे नहीं किया जा सकता, इसलिए वह हर चीज का एक समय तैयार करके रखते हैं और हर कार्य को उसी समय पर पूरा करने का प्रयास करते हैं। बुद्धिमान लोग आलस को अपना सबसे बड़ा शत्रु मानते हैं और अपने कार्य को टाल मटोर नहीं करते हैं, इसलिए वह इन दोनों आदतों से बचते हैं। काम को टालने की वजह लोगों को कामयाब होने से रोकती है। आजकल यही आदतें अधिकतर लोगों में पाई जाती हैं और नाकामयाबी का सबसे बड़ा कारण बन जाती है। छठा गुण बुद्धिमान इंसान का यह है कि वह किसी से कोई शिकायत नहीं करते। वह यह अच्छे से समझते हैं कि इंसान से गलतियां होती हैं, इसलिए वह माफ करते रहते हैं। साथ ही एक बुद्धिमान व्यक्ति सामने वाले को देखकर और पहचान कर उससे उसी तरह की बातें करता है, क्योंकि वह यह जानता है कि हर इंसान एक जैसा नहीं होता। बुद्धिमान लोगों का सातवां गुण यह है कि वह हार नहीं मानते। वह अपनी हार को ही अपना हथियार बनाते हैं और उससे सीखने के साथ साथ अपने कामों में लगे रहते हैं। बीता हुआ कल को याद न करके वह आज की सफलता प्राप्त करते हैं, नाकामयाबी। बुद्धिमान लोगों को सिर्फ थोड़ा दुख देती है, क्योंकि बुद्धिमान व्यक्ति यह जानता है कि हर कुछ नहीं होती बल्कि एक सिख होती है, यानी बुद्धिमान व्यक्ति असफलताओं को सीखने का तरीका ही समझते हैं। बुद्धिमान व्यक्ति का आठवां गुण यह है कि जब कार्य उनके हिसाब से नहीं चलता, फिर भी वह किसी को दोषी नहीं मानते, बल्कि अपने अंदर की कमियों का पता लगाते हैं और उन कमियों को सुधारने का प्रयास करते हैं।
बुद्धिमान व्यक्ति अगर कोई गलती भी करता है तो वह बिना किसी शर्म और डर के उसे गलती को मान लेता है, क्योंकि वह जानता है कि गलती करने के बाद ही सुधार आता है, जबकि ज्यादातर लोग गलतियों से बचकर निकलने का प्रयास करते हैं। ऐसे लोग अपने अंदर नहीं झांकते हैं और इसी कारण वह जिंदगी में कुछ नहीं कर पाते। नवा गुण, बुद्धिमान व्यक्ति खुद से भी बात करता है और काफी सोच विचार में रहता है, क्योंकि वह किसी मुश्किल का हल निकलता होता है और उस दौरान वह खुद से बात करता है, क्योंकि उस समय उसका दिमाग काफी तेज चलता है। दसवां गुण, बुद्धिमान व्यक्ति किसी से भी ऐसा कोई वादा नहीं करते जिसे वह पूरा न कर सके, क्योंकि बुद्धिमान लोग सोचकर ही अपनी बात करते हैं कि मेरी बात का कल क्या असर हो सकता है। असल में एक बड़ी निशानी बुद्धिमान व्यक्ति की यही है कि वह अपने शब्दों का प्रयोग सोच समझकर ही करता है।